आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं zomato stock के बारे में। यहाँ देखेंगे कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन में मोर देन टेन परसेंट तक की तेजी दिखी थी। देखेंगे क्लोजिंग भी नियर अराउंड फोर्टीन परसेंट का है और यहाँ क्वार्टरली रिजल्ट देखें तो काफ़ी बेहतर रहा। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखें तो हाईएस्ट एवर रेवेन्यू दिखा। साथ में ही देखें तो कंपनी ने प्रॉफिट डिक्लेयर करे। सबसे बड़ी बात यह थी कि कब कंपनी प्रॉफिटेबल होगी, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क था और कंटिन्यूअस निगेटिव रिजल्ट के बाद इस बार कंपनी ने पॉजिटिव रिजल्ट डिक्लेयर करे हैं। यहाँ देखेंगे एफ की होल्डिंग टेन परसेंट से 58 परसेंट होते हुए दिखा है। नियर अराउंड देखें तो 50 परसेंट के आसपास की होल्डिंग बढ़ी है। वहीं डीआई ने भी दबा करके माल खरीदा है और ये सभी माल पब्लिक ने बेचे और एफ I D I ने उठाया है। और हमने देखा कि हमेशा से पब्लिक गलत, रिटेल इन्वेस्टर जो छोटे निवेशक हैं वो गलत, और बड़े व्यापारी, बड़े निवेशक, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जो फॉरेन के हैं या डोमेस्टिक हैं वो हमेशा गेम में जीतते हुए दिखे हैं। टेक्निकली देखें तो कंसोलिडेशन दिख रहा है। मेरा पर्सनली जो रिकमेंडेशन है कि लॉन्ग एब्सोल्युटली किया जा सकता है। शॉर्ट टर्म ट्रेडर भी 65 के नीचे के एसएल को ट्रेल करेंगे। पहला टारगेट 86, दूसरा target 100 plus within maximum three to five month. लेकिन ओवर द ड्यूरेशन अगर आप two year to three year के लिए होल्ड करना चाहते हैं तो 200 प्लस तक के लेवल्स भी दिख सकते हैं, क्योंकि जिस प्रकार से एफआई और डीआई ने होल्डिंग बाइंग करी है और कभी भी एफआई डीआई पाँच दस परसेंट के मुनाफे के लिए तो खरीदते नहीं है, तो बिल्कुल लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव से भी एक बाइंग अपॉर्चुनिटी दिख रही है।